उसने हर भारतिये की भावना को गहरी ठेश पहुंचाई। अधेशी पता नहीं मुझे क्या हो गया है। सत्ता के बिना ऐसा हाल किसे का हो जाता है। सत्ता सुख के बिना जी नहीं सकता है। और क्या भाशा बोल रहा है। आधिन अधिक जी बताने क्यों कुछ लोगों को भारत मा की मुर्तियों की कामना करते ने जरा रहे। इससे बड़ा दुरहागी क्या है। यह वो लोग हैं जो कभी लोग तंद्र की हत्या की बात करते हैं। कभी सम्विधान की हत्या की बात करते हैं। दरसल जो इनके मन में है वही उनके कृतित्व में सामने आ जाता है। मैं हरान हूँ। और यह बोलने मले कौन लोग है। कहीं देश भूल गया है। इस चवदा अगस्त। विभाजन विभी शिकार। पीड़ा दायक दिवस। आज भी हमारे सामने उन चीफर को लेकर के उ दर्दख को लेकर के आपके। यह वह लोग जन्होंने माभारती के तीन, तीन टुकडे कर दिए hai। जह माभारती की यह गुलामी की जंजिरों से मुक्त करना था। जब माभारती की जंजिरों को तोड़ना था, बेडियों को काटना था, तब इन लोगों ने माभारती की बुजाएं कार दी, माभारती के तिन तिन टुकड़े कर दी है, और ये लोग किस मूझ से इसा बोलने की हिम्बच करते हैं। अधिनियदर जी, ये वो लोग हैं, जिस बंदे मात्रम गीत ने, देश के लिए मन मिटने की प्रेणा दे थी, हिंदुस्तान के हर कौने में, बंदे मात्रम चेतना का स्वर बन गया था, तुस्ती करन की राजविति के चलते हैं, उन्होंने माभारती के ही टुकड़े किये त प्रेट के बीट टुकड़े कर दिये लोग, ये वो लोग हैं मानले अधिगी, जो भारत तेरे टुकड़े होंगे, ये गैंग, ये नाराव लगाने वाले लोग, इनको बढ़ावा देने के लिए, उनका प्रोचान करने के लिए, पहुंच जाते हैं, भारत तेरे टुकड होंगे, उनको बढ़ावा दे रहे हैं, ये उन लोगों की मदद कर रहे हैं, जो ही कहते हैं, कि सिली गुरी के प्लाद जो छोटा सा नौर्थीस को जोडने वाला कोरिडोर है, उसको काट दे, तो बिलकुल नौर्थीस हालक हो जाएगा.